दतिया जिले की तीनों विधानसभा सीटों पर SRB की SSS report. SSS मतलब सतत संघर्ष सक्रियता, जिस पर आज होगा खुलासा। दतिया जिले में 70 साल रहे किसके नाम, देखिए SRB पर पूरी रिपोर्ट। वैसे तो चुनाव खत्म हो गया है, पर जनता को कांग्रेस और भाजपा की टक्कर का आनंद लेने का मौका मिला, तो वहीं भाजपा और कांग्रेस में कांटे की टक्कर रही। दतिया की बात करें तो दतिया की जनता ने भाजपा के मंत्री रहे डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा को अपना नेता चुना, तो वहीं भांडेर और सेवड़ा में कांग्रेस ने अपना परचम लहराया। अब देखना होगा कि किसकी सरकार बनती है। चुनाव तो खत्म हो गए हैं, लेकिन आज आपको चुनावी हाल बताते हैं कि जनता ने दतिया में 70 साल में किस नेता ने कितना राज किया, और वो हम बताएंगे आपको अपनी खास रिपोर्ट में, जिसका नाम है SSS, मतलब सतत संघर्ष सक्रियता। तो सबसे पहले बात करेंगे मां पीताम्बरा की नगरी दतिया की, जहां पर मां की अपार कृपा डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा पर बरसी है और वो तीसरी बार जनता के दिलों पर राज करने में कामयाब रहे। तो वहीं जनता ने उनके द्वारा कराए गए विकास कार्यों जैसे रेलवे ओवरब्रिज, न्यू कलेक्टेड जैसे विकास कार्यों पर मोहर लगाई और उन्हें अपना राजा मान लिया, जिससे भाजपा के कार्यकर्ताओं में काफी उत्साह है। तो चलो देखते हैं कि दतिया में दतिया की जनता ने कब किसे चुना अपना नेता। सर्वप्रथम 1951 में कांग्रेस से श्याम सुंदर दास खड़े हुए और विजय हुए, तो वहीं दूसरी बार भी जनता ने उन्हें 1957 में जिताया, मतलब दूसरी बार भी दतिया में कांग्रेस जीती। पर फिर बदलाव की लहर चली और पंडित सूर्यदेव शर्मा विजय हुए। इनकी विजय से दतिया में विकास हुआ। इसके पश्चात जनता ने बाजी पलटी और 1967 में फिर श्याम सुंदर दास ने विजय पताका फहराई, मतलब कांग्रेस विजय हुई। तो वहीं 1972 में भाजपा ने उनका जीत का नियम तोड़ दिया और गुलाब चंद्र कानूलाल भारतीय जनसंघ से विजय हुए। तो वहीं 1972 के बाद 1977 में मतदान हुआ और जनता ने फिर श्याम सुंदर दास को अपना नेता चुना और श्याम सुंदर दास ने जनता के दिलों पर राज किया। तो फिर जनता ने उन्हें 1980 में जब इमरजेंसी लगी और दोबारा चुनाव हुए तो फिर कांग्रेस ने विजय पताका फहराई और 1980 में दतियाई गद्दी पर श्याम सुंदर दास फिर बैठ गए।
कांग्रेस हर बार जीतती आ रही थी, तो दतिया सीट से कांग्रेस ने अपना प्रत्याशी बदल दिया और राजेंद्र भारती को टिकट दिया, जिसका जनता पर अनुकूल प्रभाव पड़ा और कांग्रेस जीत गई। पर जनता ने फिर सत्ता परिवर्तन का मन बनाया और 1980 में भाजपा के शंभू तिवारी को दतिया की गद्दी सौंप दी। तो वहीं दतिया में विकास हुआ और फिर मतदान हुआ, तो दतिया की जनता ने फिर सत्ता परिवर्तन कराया और 1993 में कांग्रेस के घनश्याम सिंह दतिया की कमान सौंपी। कांग्रेस से टिकट ना मिलने पर राजेंद्र भारती ने समाजवादी पार्टी से टिकट लिया और चुनावी मैदान में कूद गए, तो जनता ने 1998 में उन्हें जिता दिया। पर कांग्रेस का जीत का सफर रुकने वाला कहां था। तो वहीं 2003 में घनश्याम सिंह फिर विजय हुए और कांग्रेस फिर सत्ता में आ गई। दतियाई गद्दी की चाह में भाजपा ने दतिया सीट से 2008 में डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा को टिकट दिया और उन पर दांव खेला, जिसका सकारात्मक प्रभाव पार्टी पर पड़ा और वो 2008 में विजय हुए और 2008 से लेकर 2013 और अब 2018 में भी विजय रहे। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या वो कांग्रेस के विधायक रहे श्याम सुंदर दास का रिकॉर्ड तोड़ पाते हैं, क्योंकि दतिया में सबसे ज्यादा जीत दर्ज श्याम सुंदर के नाम पर है। तो यह हुई दतिया की बात। अब आते हैं भांडेर विधानसभा पर, जहां इस बार कांग्रेस ने बाजी मारी है और रक्षा संतराम सरोनिया भारी मतों से विजय हुई। जरा पिछले नतीजों को देखें तो पता चलता है कि 1957 में सबसे पहले कांग्रेस ने ही अपना विधायक बनाया था, जिसका नाम था राजा राम सिंह। तो वहीं 1962 में भी कांग्रेस ने राजा राम सिंह को टिकट दिया और वह भांडेर से विजय हुए। तो वहीं 1967 में भाजपा ने भांडेर की गद्दी कांग्रेस से छीन ली और किशोरी लाल हंस विधायक चुने गए और जनता का चुनावी अंदाज बदला। तो सन 67 के बाद 72 में भी जनता ने भाजपा के चतुर्भुज मौर्य को अपना अमूल मत दिया और भाजपा ने जनता के दिलों में जगह बनाई। और 1977 में फिर से भाजपा ने नंदलाल सरोनिया को टिकट दिया, जिससे वह विजय रहे। इसके बाद 1980 में भांडेर की सत्ता में परिवर्तन देखने को मिला और कांग्रेस के कमलापत आर्य के सर पर जीत का सेहरा सजा। तो वहीं कांग्रेस का जादू 1985 में राधेश्याम की जीत के वक्त भी देखने को मिला। पर 1990 में भाजपा के पूरन सिंह ने भांडेर में बदलाव की लहर चलाई और अपनी सीट निकाल ली। तो वहीं कांग्रेस ने अपना दाव केसरी चौधरी पर खेला और 1993 में जीत दर्ज की। तो वहीं सत्ता से दूर रही बहुजन समाजवादी पार्टी फूल सिंह बरैया पर दाव लगाया और 1998 में भांडेर की सीट पर अपना अधिकार कर लिया।
तो वहीं भाजपा भी कहां रुकने वाली थी, सत्ता बदली और भांडेर में भाजपा के कमलापत आर्य 2003 में विजय हुए और विधायक बने। इसके बाद भाजपा सत्ता में आती चली गई। 2003 के बाद 2008 में आसाराम अहिरवार, 2013 में घनश्याम पिरोनिया भांडेर से विधायक बने। पर कहते हैं कि जनता के मन की बात जनता ही जाने, वही हुआ। और 2013 के बाद 2018 में फिर से कांग्रेस की महिला प्रत्याशी रक्षा संतराम सरोनिया विजय हुई। अब देखना होगा जनता की आगे क्या राय रहती है और वह क्या चाहती है। अगर किसी भी पार्टी को सत्ता में रहना है तो जनता के हितों की लड़ाई लड़नी पड़ेगी। अब आते हैं दतिया जिले की विधानसभा सीट सेवड़ा पर। सेवड़ा की बात करें तो 1951 में कांग्रेस से रामदास विजय हुए और 1977 में तुलसीराम, तो वहीं 1980 में कांग्रेस से मंगल सिंह और 85 में कांग्रेस से महेंद्र बौद्ध, 85 के बाद 90 में कांग्रेस से दोबारा महेंद्र बौद्ध चुने गए और जनता में उनकी छाप बनी रही। तो 1993 में कांग्रेस से विधायकी भाजपा ने छीन ली और भाजपा ने फिर बाजी मारी और रामदयाल प्रभाकर विधायक बने। 1998 में फिर महेंद्र बौद्ध विधायक चुने गए तो भाजपा ने 2003 में अपना चुनावी दाव खेला और रामदयाल प्रभाकर के नेतृत्व में चुनाव लड़ा और जीत दर्ज की। और 2003 के बाद 2008 में बहुजन समाज पार्टी ने अपना आधिपत्य कर लिया। फलस्वरूप 2013 में भाजपा फिर विजय हुई और इस बार सेवड़ा को प्रदीप अग्रवाल विधायक के रूप में प्राप्त हुए। तो वहीं 2018 में कांग्रेस ने बाजी मारी और घनश्याम सिंह विजय हुए। SRB की विधायकों पर SSS रिपोर्ट पर पूरा विश्लेषण, जिसमें सहयोगी पत्रकार दतिया से भूपेंद्र के साथ रवि बसेड़िया, सेवड़ा से राजू राणा, तो वहीं भांडेर से नीलम सिंह के साथ मुरारी रघुवंशी की रिपोर्ट। SRB ने चुनाव के हर पहलू पर अलग रिपोर्ट बनाई है, जिसे देखने के लिए उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। SRB आशा करता है आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया हो। चलो मिलते हैं अगले बार किसी और विषय के साथ। तब तक आप खुश रहें और अपनी सेहत का ख्याल रखें और SRB देखते रहें। धन्यवाद।